Hello student, good morning. मेरा नाम है के सिंह राणा, मैं हूं आप लोगों का मैथ टीचर। आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं Aiming High Hindi YouTube channel पर। student, आज का यह video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस video को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नया है ना, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आगे आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मैंने शुरू में ही बताया कि आज का यह video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो क्यों होने वाला है? क्योंकि आज मैं आप लोगों को संबंधों के प्रकार के बारे में पढ़ाने जा रहा हूं। पिछला video में भी मैं आप लोगों को संबंध के प्रकार के बारे में पढ़ाया था और मैं आज आप लोगों को दो इंपॉर्टेंट संबंध का प्रकार, जो सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों को Class 12 में संबंध एवं फलन में संबंध चैप्टर में है, वह आप लोगों को यही दो संबंध का प्रकार है। इसलिए video को जरूर लास्ट तक देखिएगा और यह video अपने फ्रेंड्स से भी शेयर कीजिए ताकि आप लोगों को फ्रेंड्स भी, आप लोगों को कोई भी hindi माध्यम का फ्रेंड्स हो वह अच्छी तरीका से तैयारी पूरी कर सके। तो चलिए आप लोगों को मैं पढ़ाता हूं संबंध के प्रकार में आगे। मैंने आप लोगों को पिछला फोर संबंध के प्रकार पढ़ाया था, आज मैं पढ़ाऊंगा फिफ्थ और सिक्स। आप लोगों को जो दो प्रकार का जो संबंध का प्रकार बच रहा है मैं उसको आज पूरा कवर करूंगा और उस पर कुछ क्वेश्चन देखूंगा। और जो मैं नेक्स्ट video लाऊंगा वह रहेगा आप लोगों को पूरी तरह से न्यूमेरिकल का और उसमें सिर्फ संबंध के प्रकार पर ही क्वेश्चन रहेगा। चलते हैं, आप लोगों को बिना टाइम लिए क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं video में। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को फाइव फोर प्रकार का जो संबंध का प्रकार पढ़ाया था, उसके बाद जो फिफ्थ प्रकार का है वह है सममित संबंध, सिमेट्रिक रिलेशन। या student आप लोग मान लीजिए यह जो संबंध का प्रकार है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह से क्वेश्चन प्रत्येक ईयर किसी ना किसी बोर्ड में, जो भी बोर्ड आप लोगों को हो उसमें आता ही है। तो चलिए आप लोगों को बताता हूं कि सममित संबंध किसे बोलते हैं। तो सममित संबंध उसे बोलते हैं ना student कि कोई अगर संबंध में ए कॉमा बी अगर उस संबंध में हो तो सममित संबंध होने के लिए उसमें बी कॉमा ए भी होना चाहिए उस संबंध में, तब आप लोगों को कहलाएगा वह सममित संबंध। आप लोगों को समझ में नहीं आया? चलिए मैं आप लोगों को एक सबसे पहले एग्जाम्पल करवाता हूं। एक एग्जाम्पल लेता हूं, उसके बाद आप लोगों को समझ में आ जाएगा। देखिए, मान लीजिए कि एक कोई संबंध आर बराबर है आप लोगों को one comma one, two comma two, three comma three, one comma four, two comma five. मैं आप लोग को दो एग्जाम्पल ले रहा हूं, एग्जाम्पल नंबर वन और एग्जाम्पल नंबर यहां देखिए तो टू ले रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर ये टू है, यहां पे आर बराबर आप लोगों को है one comma one, two comma two, One comma three, one comma four, four comma one और थ्री कॉमा वन है। और यहाँ पे ए बराबर जो है वह आप लोगों को वन टू थ्री और फोर है। ए बराबर आप लोगों को वन टू थ्री फोर है और जो संबंध बनाए वह पहला संबंध आप लोगों का सिर्फ दिख रहा है, दूसरा आप लोगों को दो मैं एग्जांपल ले रहा हूं। अब मैं बताता हूं कि सममित संबंध कैसे होगा। तो देखिए यहाँ पे a बराबर क्या क्या है, वन टू थ्री फोर, और जो संबंध बना वह पहला एग्जाम्पल में one comma one, two comma two, three comma three, one comma four और टू कॉमा फाइव है। तो सममित संबंध होने के लिए अगर a comma A, A comma B अगर है कोई रिलेशन में, तो उसको सममित संबंध होने के लिए b कॉमा ए भी उस संबंध में होना चाहिए। यानी जो पहला क्रमित युग्म है वन कॉमा वन, उसको सममित होने के लिए जब आप लोग b कॉमा ए कीजिएगा तो वह भी वन कॉमा वन ही आएगा ना। देखिए यहाँ पे ये a है और ये आप लोगों को b है, तो आप लोग a कॉमा बी कीजिए या b कॉमा ए कीजिए, आप लोगों को देखिएगा कि वह वन कॉमा वन ही आएगा। वैसे ही टू कॉमा टू को चेक कीजिएगा ना क्रमित युग्म का नेक्स्ट क्रमित युग्म को, तो वो भी आप लोगों को सेम ही रहेगा चेंज करने पे। लेकिन जब आप देखिएगा वन कॉमा फोर और टू कॉमा फाइव को, यहाँ पे ए बराबर वन है और बी बराबर फोर है, जब इसको आप लोग बी कॉमा ए कीजिएगा तो क्या आएगा आप लोग बताइए। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये ए है और यहाँ पे ये आप लोगों को बी है। जब इसको बी कॉमा ए कीजिएगा तो वह आ जाएगा फोर कॉमा वन। तो अगर फोर कॉमा वन इस संबंध में है तब यहां तक आप लोगों को सममित संबंध है, अन्यथा आगे आप लोगों को क्रमित युग्म चेक करने की जरूरत ही नहीं है। अगर जो यहाँ पे जो फर्स्ट मिल रहा है, जैसे यहाँ पे वन कॉमा फोर है, तो सममित संबंध होने के लिए फोर कॉमा वन इस संबंध में होना चाहिए, तब भी यह सममित संबंध होगा, अन्यथा यहां से ही हम लोग चेक करना बंद कर देंगे कि यह सममित संबंध है ही नहीं। तो आप लोग बताइए कि यहाँ पे क्या है, वन कॉमा फोर तो इस संबंध में है, लेकिन फोर कॉमा वन इस संबंध में है ही नहीं, तो ये आप लोगों को सममित संबंध होगा नहीं है student, ये आप लोगों को सममित संबंध नहीं होगा। इसके आगे हम चेक ही नहीं करेंगे कि ये सममित संबंध है। देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल। देखिए नेक्स्ट एग्जांपल में इसको one comma one, two comma two और थ्री वन, इसको दोनों को तो चेक ही नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम इसको ए कॉमा बी निकालें या बी कॉमा ए निकालें, बात तो हम लोग को सेम ही है, क्योंकि वह आएगा। अगर इसको वन कॉमा वन क्रमित युग्म है, उसको अगर कीजिएगा बी कॉमा ए तो वह वन कॉमा वन ही आएगा। और वैसे ही टू कॉमा टू है, उसको भी कीजिएगा बी कॉमा बी कॉमा ए, तो वो भी आप लोगों को टू कॉमा टू ही आएगा। लेकिन जब हम लोग आगे चेक करेंगे वन कॉमा थ्री को, तो इसको यहाँ पे ए है और ये यहाँ पे आप लोगों को बी होगा, आप लोगों को पता है। तो अब इसको हम अगर बी कॉमा ए करेंगे तो सममित संबंध होने के लिए कम से कम यहाँ पे थ्री कॉमा वन भी होना चाहिए, तब यह सममित संबंध होगा। नहीं तो यहाँ से हम लोग चेक नहीं करेंगे कि क्योंकि यह सममित संबंध नहीं होगा अगर थ्री कॉमा वन इस संबंध में है कि नहीं। तो हम लोग चेक करेंगे, तो हम लोग जब चेक कर रहे हैं इस संबंध में तो थ्री कॉमा वन यहाँ पे है, इसलिए ये आप लोगों को सममित संबंध यहाँ तक है। आगे जो नेक्स्ट ऑर्डर पेयर है, क्रमित युग्म है, उसको हम लोग चेक करेंगे कि वह आप लोगों को बी कॉमा ए करने पे जो आ रहा है क्रमित युग्म वह इस संबंध में है कि नहीं। तो देखते हैं आगे, देखने पे हम लोग को वन कॉमा फोर इस संबंध में है, तो सममित संबंध होने के लिए क्या होना चाहिए, फोर कॉमा वन भी इस संबंध में होना चाहिए, तब वह सममित संबंध कहलाएगा, अन्यथा आगे हम चेक ही नहीं करेंगे क्योंकि वह सममित संबंध होगा ही नहीं। तो हम लोग चेक कर रहे हैं इस संबंध में, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि फोर कॉमा वन भी इस संबंध में है, यानी यहाँ तक तो सब सही है। आगे फिर यहाँ पर देखिएगा, अगर इसको चेक कीजिएगा तो ये तो सेम ही आएगा, क्योंकि वन कॉमा इसको जब किए थे बी कॉमा ए तो ये आया था ना, तो यहाँ पे ए कॉमा बी भी करेंगे तो ये आप लोगों को इक्वल आएगा, आप लोगों को समझ चुके होंगे कैसे, क्योंकि अगर वन कॉमा फोर है तो इसको कीजिएगा बी कॉमा ए तो वह आ जाएगा वन कॉमा फोर, तो वन कॉमा फोर यहाँ पे शामिल है। वहीं नेक्स्ट ऑर्डर पेयर क्रमित युग्म को चेक कीजिएगा थ्री कॉमा वन को, तब वह आएगा बी कॉमा ए करने पे वन कॉमा थ्री, और वन कॉमा थ्री भी इस संबंध में है, यानी ये आप लोगों को सममित संबंध में है और ये आप लोगों को सममित संबंध में नहीं है। आगे चलते हैं, आप लोग को समझ में आ गया ना। यहाँ पे देखिए दिख रहा है, यहाँ पे सममित संबंध किसे बोलते हैं, तो किसी समुच्चय ए पर वह संबंध यदि और केवल यदि ए रिलेटेड टू बी तो बी रिलेटेड टू ए, अर्थात प्रत्येक ए बिलोंग्स टू ए के लिए A comma A belongs to R. यहाँ पे आप लोगों को गलत ये लिखा हुआ है, ये आप लोगों को कॉपी करने में आप लोगों को गलत हो गया। यहाँ तक देखिए मैं आप लोगों को समझाया ना, यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए था। देखिए बोला जा रहा है सममित संबंध में कि अगर कोई संबंध में आप देखिए या किसी समुच्चय ए पर वह संबंध यदि और केवल यदि ए रिलेटेड टू बी तो बी रिलेटेड टू ए यहाँ पे होना चाहिए तो होना चाहिए A related to B related to A हो तो वह सममित संबंध कहलाता है, सममित संबंध कहलाता है।
देखिए आप लोगों को समझ में आ गया ना सममित संबंध। इस पे मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन करवाता हूं, तब आप लोगों को पूरी अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। देखिए आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा है ना, बोला जा रहा है क्वेश्चन में ए बराबर one two three four five, और जो आप लोगों को रिलेशन बन रहा है वह बन रहा है one comma two, one comma one, two comma three, four comma two, two comma one, three comma two. तो बोल रहा है कि सिद्ध कीजिए कि यह सममित संबंध नहीं है, यानी इसमें से कोई जरूर ऐसा क्रमित युग्म होगा जिसको आप लोग बी कॉमा ए कीजिएगा तो वह इस संबंध में नहीं होगा। तो हम लोग चेक कर लेते हैं कि कौन सा आप लोगों को क्रमित युग्म है जो आप लोगों को बी कॉमा ए करने पे इस संबंध में नहीं है। तो आर बराबर क्या दिया हुआ है student, आर बराबर आप लोगों को दिया हुआ है one comma two, one comma one, two comma three, four comma two, two comma one, three comma two. हम लोग चेक करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख रहे हैं कि वन कॉमा टू है, बिलोंग्स टू आर कर रहा है, तब क्या होना चाहिए सममित संबंध होने के लिए? तो आप बता सकते हैं कि सममित संबंध होने के लिए टू कॉमा वन भी इस संबंध में बिलोंग्स करना चाहिए। तो हम लोग चेक करते हैं कि टू कॉमा वन इस संबंध में है कि नहीं। तो चेक कर रहे हैं टू कॉमा वन, तो यहाँ पे देखिए यहाँ तक तो सही है, टू कॉमा वन इस संबंध में है, तो यहाँ तक तो सही है। चलते हैं मैं नेक्स्ट क्रमित युग्म को चेक करके देखता हूँ। तो वन कॉमा वन को जब कीजिएगा तो वो तो सेम ही रहेगा। टू कॉमा थ्री करके देखते हैं तो टू कॉमा थ्री बिलोंग्स कर रहा है किस में, रिलेशन आर में, तब आप लोगों को थ्री कॉमा टू भी इस रिलेशन में रहना चाहिए, तब कहलाएगा ये सममित संबंध। तो थ्री कॉमा टू भी इस क्रमित एक इस संबंध में है, थ्री कॉमा टू भी इस संबंध में है, तो यहां तक तो सही है। आगे चेक करते हैं क्रमित कौन, इसको चेक कर चुके हैं, इसको चेक कर चुके और इसको चेक कर लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्रमित युग्म फोर कॉमा टू को चेक करके देखते हैं कि यह आप लोगों को बी कॉमा ए जब कीजिएगा फोर कॉमा टू को, फोर कॉमा टू को जब बी कॉमा ए कीजिएगा तो वह आप लोगों को बी कॉमा ए करने पे जो आएगा क्रमित युग्म वह आप लोगों को संबंध में है कि नहीं। तो देखते हैं फोर कॉमा टू तो बिलोंग्स कर रहा है आर से, फोर कॉमा टू बिलोंग्स कर रहा है रिलेशन में है, तब आप लोगों को क्या होना चाहिए, टू कॉमा फोर भी आप लोगों को रहना चाहिए रिलेशन में। तो यहाँ पर जब देखिएगा आप लोग तो टू कॉमा फोर इस रिलेशन में नहीं है, यानी टू कॉमा फोर नहीं है रिलेशन में, does not belongs to R. तो क्या हुआ, ये आप लोगों को सममित संबंध नहीं ना हुआ। क्यों? क्योंकि अगर फोर कॉमा टू संबंध में है तब आप लोगों को सममित होने के लिए टू कॉमा फोर भी होना चाहिए था, लेकिन टू कॉमा फोर है ही नहीं, तो ये आप लोगों को सममित संबंध नहीं है। यहाँ पे आप लिख दीजिए, आप लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व कर चुका। अतः यह सममित संबंध, अतः यह सममित संबंध नहीं है, सममित संबंध नहीं है। इस क्वेश्चन को आप लोगों को प्रूफ करने के लिए बोला जा रहा था, आप लोगों ने सिद्ध कर चुका। इसका देखिए आप लोगों को सॉल्यूशन रहा। देखिए क्या है, वन कॉमा टू बिलोंग्स कर रहा है आर से, तो टू कॉमा वन करना चाहिए था सममित होने के लिए, तो टू कॉमा वन था। फिर टू कॉमा थ्री कर रहा है आर में रिलेशन में संबंध में था, तो सममित होने के लिए थ्री कॉमा टू भी होना चाहिए था, तो थ्री कॉमा टू भी इस संबंध में था। जब हम लोग चेक किए फोर कॉमा टू क्रमित युग्म को, युग्म को तो क्या हुआ कि यहाँ पे आना चाहिए था सममित संबंध के लिए टू कॉमा फोर भी होना चाहिए था, लेकिन टू कॉमा फोर इस संबंध में है ही नहीं, तो यह इसलिए आप लोगों को सममित संबंध नहीं है। आगे मैं एक क्वेश्चन करवा रहा हूँ student, जिसमें आप लोगों को वह सममित संबंध होगा, मैं उस पर क्वेश्चन करवाऊंगा तब आप लोगों को पता चल जाएगा कि सममित संबंध कैसे होता है। मैं ऐसे भी आप लोग को एक क्वेश्चन करवा चुका हूं तो उससे थोड़ा सा आइडिया लग चुका होगा। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करवाऊंगा तब आप लोगों को पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का स्क्रीन के सामने ये रहा। अगर आप लोग सॉल्व कर सकते हैं तो ये सॉल्व कीजिए, वीडियो को पॉज कर, उसके बाद आप लोग सॉल्यूशन देखिएगा। देखिए क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है ए बराबर वन टू थ्री फोर और आर बराबर दिया हुआ है one comma one two comma two two comma three three comma two two comma one और वन कॉमा टू दिया हुआ है। तब बोला जा रहा है कि सिद्ध करें कि यह सममित संबंध है। तो क्या करेंगे हम लोग, जो आप लोगों को संबंध दिया हुआ है उसमें जो क्रमित युग्म है उसको हम लोग बी कॉमा ए करके देखेंगे और अगर वह शामिल है संबंध में तो वह आप लोगों को सममित संबंध कहलाएगा। तो देखते हैं हम लोग चेक करते हैं आर बराबर क्या दिया हुआ है। आर बराबर आप लोगों को दिया हुआ है one comma one two comma two two comma three three comma two two comma one और वन कॉमा टू। आप लोग जब क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा तो आप लोग सिर्फ देख कर बता दीजिएगा कि हाँ यह सममित संबंध है कि नहीं, ये समतुल्य संबंध है कि नहीं। आप लोग जो पढ़ाऊंगा वह सिर्फ देख कर बता ही दीजिएगा कि हाँ ये यह संबंध है कि नहीं, क्योंकि जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तब आप लोगों को ब्रेन ज़्यादा क्वेश्चन को समझता है। तो देखिए क्या दिया हुआ है, वन कॉमा वन है ना, तो अगर इसको हम बी कॉमा वन भी करें, बी कॉमा ए भी करेंगे तो वह सेम होगा। वैसे ही टू कॉमा टू है तो ये अगर हम बी कॉमा ए करें तो भी वह सेम हो जाएगा। हम लोग टू कॉमा थ्री से चेक करना शुरू करते हैं, तो टू कॉमा अगर थ्री इस संबंध में है तो आप लोगों को क्या होना चाहिए सममित होने के लिए थ्री कॉमा टू इस संबंध में होना चाहिए, तब यह आप लोगों को सममित कहलाएगा। तो थ्री कॉमा टू तो है, तो यहाँ तक तो सही है। यहाँ तक थ्री को अगर थ्री कॉमा टू को भी चेक करिएगा तो थ्री कॉमा टू बिलोंग्स कर रहा है आर से, तो क्या होगा, तो सममित होने के लिए टू कॉमा थ्री भी इस संबंध में होना चाहिए। तो अभी मैंने देखा टू कॉमा थ्री भी है, यहाँ तक हम लोग चेक कर चुके हैं। टू कॉमा वन को चेक करते हैं, टू कॉमा वन अगर बिलोंग्स कर रहा है आर से तो आप लोगों को सममित होने के लिए वन कॉमा टू होना चाहिए इस संबंध में। तो वन कॉमा टू भी यहाँ पर शामिल है और हम लोग वन कॉमा टू को जब चेक करेंगे, उसको बी कॉमा ए करेंगे तो हम लोग को आना चाहिए टू कॉमा वन, तो टू कॉमा वन भी है, यानी यह जो आप लोगों को संबंध दिया हुआ है यह संबंध सममित में, सममित में है। आप लोग खुद देख सकते हैं ना, क्योंकि जब हम जो बी कॉमा ए किए तो जितना हम लोग को क्रमित युग्म आना चाहिए था वह आ गया है और वह संबंध में भी है, इसलिए ये क्या हुआ, ये क्वेश्चन आप लोगों को सममित संबंध में हो गया। देखिए आगे चलते हैं, इसका सोल्यूशन दिखाता हूं आप लोगों का स्क्रीन पे इसका सोल्यूशन दिख रहा है, देख लीजिए आप लोग। मैं चलता हूं आगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो संबंध है वह नेक्स्ट संबंध है। सबसे इंपॉर्टेंट संबंध चैप्टर में जो है वह मैं जो नेक्स्ट पढ़ाऊंगा संबंध का प्रकार में, वह आप लोगों को कितना नंबर होगा, फोर फाइव सिक्स जो पढ़ाऊंगा, सिक्स नंबर आप लोगों को संबंध के प्रकार, वह सबसे इंपॉर्टेंट है। इससे आप लोगों को क्वेश्चन आता ही है प्रत्येक ईयर बोर्ड, कोई भी बोर्ड हो, इससे क्वेश्चन आता है तो सीधे पाँच मार्क में आएगा। जब वह पूछेगा तो सीधे पाँच मार्क में क्वेश्चन पूछेगा, और नहीं वह एक मार्क में आएगा, नहीं दो मार्क में आएगा, आएगा तो सीधे पाँच मार्क में आएगा। तो देखते हैं उस संबंध को, कौन सा संबंध है, आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा है वह संबंध, वह संबंध है student संक्रामक संबंध, ट्रांजिटिव रिलेशन जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, वह यह आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इस संबंध में ये बोलता है ना student कि अगर कोई रिलेशन में, कोई संबंध में ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी भी है, तब इस संबंध में आप लोगों को ए कॉमा सी होना चाहिए। जैसे आप लोग अभी कोरोना का समय है, आप लोग किसी के कांटेक्ट में आते हैं student, आप लोग अगर किसी के कांटेक्ट में आते हैं तो उसको कोरोना हो जाता है ना, मतलब कोई जो आदमी है, आदमी है और वह किसी के कांटेक्ट में आया तो उसको कोरोना हो गया, और जो सेकंड पर्सन हुआ जिसको कोरोना हुआ वह दूसरे का कांटेक्ट में आएगा तो भी उसको कोरोना हो जाएगा, यानी फर्स्ट और थ्री दोनों को कोरोना का कोरोना उससे में हो जाता है। और उसका नाम भी कोरोना ऐसा जो वायरस है वह संक्रामक वायरस है, क्योंकि ये आप लोगों को पर्सन टू पर्सन फैलता है। मतलब संक्रामक मतलब एक को हुआ तो दूसरा को हुआ तो दूसरा हुआ तो तीसरे के भी होगा। वैसे यह संबंध है कि बोलता है कि अगर ए कॉमा बी अगर इस संबंध में है और बी कॉमा सी भी है, तब आप लोगों को ए कॉमा सी इस संबंध में होना चाहिए। और अगर ए कॉमा बी ही सिर्फ है तो वह वह आप लोगों को संक्रामक संबंध कहलाएगा।
देखिए आप लोगों को मैं क्वेश्चन द्वारा समझाता हूं। बोला जा रहा है किसी समुच्चय ए पर वह संबंध जिसके यदि A comma B belongs to R, मतलब ए कॉमा बी उस संबंध में है और बी कॉमा सी भी उस संबंध में है, तब आप लोगों को संक्रमक होने के लिए ए कॉमा सी होना चाहिए, तब वह कहलाएगा संक्रमक संबंध। देखिए आप लोगों को एक एग्जांपल दे रहा हूं, देखिए आप लोगों को क्वेश्चन है वहां पर करवाऊंगा तो वहां से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। चलते हैं तो क्वेश्चन क्वेश्चन पे सीधे। देखिए आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा है ना स्क्रीन पे, बोला जा रहा है ए बराबर वन टू थ्री फोर और जो आप लोगों को संबंध बन रहा है वह बन रहा है one comma one, two comma two, two comma three, one comma two, two comma one और थ्री कॉमा टू। तो सिद्ध करने के लिए बोला जा रहा है कि यह संक्रमक संबंध नहीं है। आप लोग इसको प्रूफ कीजिए कि यह संक्रमक संबंध नहीं है, यानी आप लोग जब चेक कीजिएगा ए कॉमा बी और बी कॉमा सी होगा तब इसमें कोई ना कोई ऐसा एक क्रमित युग्म होगा जो ए कॉमा सी नहीं होगा, तब यह संक्रमक संबंध नहीं कहलाएगा। तो हम लोग चेक करते हैं वह कौन सा क्रमित युग्म है। तो आर बराबर आप लोगों को दिया हुआ है क्या, आर बराबर आप लोगों को दिया हुआ है one comma one, two comma two, two comma three, one comma two, two comma one और थ्री कॉमा टू आप लोगों को दिया हुआ है। तो हम लोग चेक करते हैं, चेक करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो आप लोगों को ए और ए के बीच में होता है ना student, ए और ए के बीच में आप लोग को जो दिया हुआ क्रमिक युग्म, उसको हम लोग चेक नहीं करते हैं, क्योंकि अगर उसको हम लोग चेक करेंगे तो वह अपने आप ही संक्रमक संबंध में रहेगा, वो संक्रमक संबंध में रहेगा। कौन रहेगा? तो जो ए कॉमा ए के प्रकार में क्रमित युग्म होगा वह संक्रमक संबंध में होता है, उसको हम लोग चेक नहीं करते हैं। तो आगे क्या देखते हैं, जैसे ए कॉमा ए के फॉर्म में है ना, और ये भी आप लोग को ए कॉमा ए के रूप में है, तो इसको हम लोग चेक नहीं करेंगे, क्योंकि इसको अगर हम चेक भी करेंगे तो यह आप लोगों को संक्रमक संबंध में होगा। तो देखिए आप लोगों को चेक करते हैं टू कॉमा थ्री को, तो टू कॉमा थ्री तो ए के ए और ए के फॉर्म में नहीं है, तो इसको हम लोग चेक करेंगे टू कॉमा थ्री को। हम लोग चेक करेंगे कि कोई ऐसा क्रमित युग्म है जो थ्री से स्टार्ट हो रहा है, तो हम लोग इसमें चेक करते हैं संबंध में कोई एक ऐसा क्रमित युग्म है जो थ्री से स्टार्ट हो रहा है। तो हाँ, आप लोग देख सकते हैं एक क्रमित युग्म है जो आप लोगों को थ्री कॉमा टू है, क्रमित युग्म है जो थ्री कॉमा टू है और थ्री से स्टार्ट भी हो रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं ये आप लोगों को यहाँ पे देखिए ए है और यहाँ पे देख सकते हैं ये बी है और यहाँ पे देखिए ये बी हुआ ना, और ये आप लोगों को सी है। तो आप लोगों को संक्रमक होने के लिए क्या चाहिए? तो संक्रमक होने के लिए आप लोगों को ए कॉमा सी यानी टू कॉमा टू इस संबंध में होना चाहिए। उस अगर ये है तब तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से हम लोग बोल देंगे कि संक्रमक संबंध ये नहीं है। तो आप लोग चेक करते हैं, ऐसे नहीं आप लोग को मैं दिखा के दिखाता हूँ जिसे आप लोग एग्जाम में लिखिएगा उस प्रकार से मैं आप लोगों को लिख कर दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे टू कॉमा थ्री बिलोंग्स कर रहा है ना आर में, संबंध में है, है कि नहीं, और आप लोग देख चुके हैं कि एक क्रमित युग्म जो है थ्री कॉमा टू ये भी आप लोगों को आर में है, तो आप लोगों को होने, संक्रमक होने के लिए ए और सी दोनों होना चाहिए, मतलब ए कॉमा सी। तो यहाँ पे ए देख चुके हैं कि यहाँ पे टू है और आप लोगों को सी भी यहाँ पे टू है, यानी टू कॉमा टू इस रिलेशन में, इस संबंध में होना चाहिए, तब यह कहलाएगा संक्रमक, अन्यथा यह संक्रमक कहलाएगा नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे टू कॉमा टू तो है, तो यहाँ तक तो सही है, सब कुछ यहाँ पर सही है। आगे जो क्रमित युग्म है उसको हम लोग चेक करके देखते हैं कि वह संक्रमक संबंध में है या नहीं। तो हम लोग चेक करते हैं तो देखते हैं कि वन कॉमा टू इसको चेक कर लिया ना, जो नेक्स्ट क्रमित युग्म है उसको हम लोग चेक करते हैं, यानी वन कॉमा टू को हम लोग चेक करते हैं। तो वन कॉमा टू को चेक करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि वन कॉमा टू है तो कोई क्रमित युग्म है जो संबंध दिया हुआ है, उसमें कोई क्रमित युग्म है जो टू से स्टार्ट हो रहा है। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे टू कॉमा वन इस संबंध में है, टू कॉमा वन इस संबंध में है। तो हम लोग चेक करते हैं, देखिए कि वन कॉमा टू इसमें अगर है संबंध में और टू कॉमा वन भी इस संबंध में है, तो आप लोगों को संक्रमक होने के लिए वन कॉमा वन इस संबंध में होना चाहिए, तब यह कहलाएगा संक्रमक संबंध। तो हम लोग देखते हैं कि वन कॉमा वन भी है, तो यहाँ तक तो सब कुछ सही हुआ। आगे हम लोग चेक करते हैं student, ये हम लोग चेक कर लिए, इसको हम लोग चेक कर लिए, और हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्रमित युग्म को जो कि टू कॉमा वन है। तो हम लोग ढूंढेंगे कि कोई ऐसा क्रमित युग्म है जो वन से स्टार्ट हो रहा है। तो आप लोग देखिएगा कि यहाँ पे वन कॉमा वन है, तो हम लोग इसको चेक नहीं करेंगे, क्योंकि आप लोग को मैं बता रहा हूँ, एक बार चेक करके मैं बता देता हूँ कि ये हमेशा संक्रमक संबंध में होता ही है। आगे से मैं आप लोगों को चेक नहीं करूंगा, क्योंकि जब आप लोग चेक कीजिएगा ए और ए का फॉर्म के बीच में तो वह हमेशा संक्रमक संबंध में ही होता है। लेकिन मैं जो पहले बार पढ़ा रहा हूं तो मैं बता देता हूं कि हाँ देखिए ऐसे ये संक्रमक संबंध में होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, टू कॉमा वन इस संबंध में है और आप लोगों को वन कॉमा वन भी इस संबंध में है, वन कॉमा वन भी इस संबंध में है। तो आप लोगों को संक्रमक होने के लिए ए कॉमा सी यानी टू कॉमा वन इस संबंध में होना चाहिए, तब यह संक्रमक संबंध कहलाएगा, अन्यथा यह संक्रमक संबंध नहीं कहलाएगा। तो देखते हैं क्या करते हैं, देखते हैं टू कॉमा वन इस संबंध में है, तो आप लोग देखिएगा कि टू कॉमा वन जो हम लोग चेक कर रहे थे क्रमित युग्म वही है। तो यहाँ यहाँ तो सही है, या तो क्रमित युग्म संक्रमक संबंध में होगा ही, क्योंकि आप लोगों को टू कॉमा वन तो हम लोग चेक ही किए, हम लोग को जो आना चाहिए था ए कॉमा सी वह टू कॉमा वन ही है, तो यहाँ यहाँ तक तो संक्रमक संबंध में होगा। इसलिए हम लोग जिसको ए और ए के बीच में हम लोग चेक नहीं करते हैं जो क्रमित युग्म रहता है। जो आगे हम जो नेक्स्ट ऑर्डर पेयर है उसको हम लोग चेक करते हैं। तो हम लोग इसको देखेंगे कि यहाँ टू कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा टू है, थ्री कॉमा टू इस संबंध में बिलोंग्स कर रहा है। और आप लोगों को देखिएगा कि हम लोग चेक करेंगे कि कोई सा क्रमित युग्म है जो टू से स्टार्ट हो रहा है, तो हम लोग देखेंगे कि टू कॉमा टू एक है, तो हम लोग इसको तो चेक नहीं करेंगे क्योंकि ये तो ए और ए के फॉर्म में ही है। आगे हम लोग देखते हैं तो टू कॉमा थ्री भी है, तो हम लोग टू कॉमा थ्री को चेक करेंगे क्योंकि ये आप लोगों को ए और ए के फॉर्म के बीच में क्रमित युग्म नहीं है, तो हम लोग चेक करेंगे टू कॉमा थ्री को। टू कॉमा थ्री भी इस संबंध में है, तब आप लोगों को संक्रमक होने के लिए क्या चाहिए, आप खुद देखिए और खुद कमेंट करके बताइए कि यहाँ पे संक्रमक होने के लिए क्या चाहिए। तो आप लोगों को पता होगा कि ए कॉमा सी, तो ए के जगह पे थ्री है और आप लोगों को सी के जगह पे भी थ्री है, यानी संक्रमक होने के लिए कम से कम इसको थ्री कॉमा थ्री होना चाहिए। यह अगर है इस संबंध में दिया हुआ है जो संबंध उसमें है, तब यह संक्रमक संबंध कहलाएगा, अन्यथा यह संक्रमक संबंध नहीं कहलाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या होना चाहिए था स्टूडेंट, थ्री कॉमा थ्री ना, तो थ्री कॉमा थ्री इस संबंध में होना चाहिए था। तो आप लोग देखिएगा कि यहाँ पे कि थ्री कॉमा थ्री जो संबंध दिया हुआ है उसमें है ही नहीं, तो क्या हुआ, ये संक्रमक संबंध नहीं ना होगा, क्योंकि आप लोग को जो दिया हुआ है संबंध उसमें ये आप लोगों को थ्री कॉमा थ्री है ही नहीं। तो यहाँ पे डज नॉट बिलोंग्स मतलब जो थ्री कॉमा थ्री है वो वह और में बिलोंग्स नहीं कर रहा, जो रिलेशन दिया है उसमें नहीं है, इसलिए ये क्या हो गया, संक्रमक संबंध नहीं है। क्यों नहीं हुआ, तो आप लोग खुद देख सकते हैं कि अगर थ्री कॉमा टू इस संबंध में है और टू कॉमा थ्री भी इस संबंध में दिया हुआ था, तो संक्रमक होने के लिए थ्री कॉमा थ्री इस संबंध में जरूरी था, तो आप लोगों को संक्रमक संबंध कहलाता, लेकिन थ्री कॉमा थ्री है ही नहीं तो ये संक्रमक संबंध नहीं कहलाएगा। अतः क्या हो गया, यहाँ पर मैं लिख रहा हूं नीचे, अतः यह संक्रमक संबंध नहीं है। आप लोग समझ चुके होंगे। इसका मैं आप लोगों को सॉल्यूशन दिखा रहा हूं, देखिए आप लोगों का स्क्रीन पर सॉल्यूशन रहा, क्यों नहीं है, तो वन कॉमा टू इस संबंध में था और टू कॉमा थ्री था, और यहाँ पे देखिए क्या था, वन कॉमा टू और two comma three, one comma two और टू कॉमा आप लोगों को थ्री, टू कॉमा थ्री। यहाँ पे देखिए अलग से मैं जो बताया था वो कोई और चेक किए थे, और इसमें जो आप लोगों का सोल्यूशन दिया हुआ है ऐसे भी आप लोगों को संक्रमक संबंध नहीं है, आप लोग देख लीजिए। चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पे है, क्या बोला जा रहा है, जो ये बोला जा रहा है कि ए बराबर वन टू थ्री फोर और आर बराबर one comma one two comma two two comma three three comma one और टू कॉमा वन है, तो सिद्ध कीजिए कि यह संक्रमक संबंध में है। यानी जो हम लोग चेक करेंगे ए और बी रहेगा और बी कॉमा सी भी रहेगा कोई इस संबंध में, तब यह आप लोगों को इस संबंध में ए कॉमा सी होगा, तब ना आप लोगों को बोला जा रहा है कि सिद्ध करें कि यह संक्रमक में है, और संक्रमक होने के लिए वह कंडीशन जरूरी है। तो हम लोग चेक करते हैं, देखिए आप लोगों देखिए क्या आप लोग सॉल्व कर सकते हैं तो सॉल्व कीजिए वीडियो को पॉज कर पहले, उसके बाद आप लोग सॉल्यूशन देखिएगा। आप लोग सॉल्व किए कि नहीं ये जरूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है आर बराबर आप लोगों को दिया हुआ है one comma one Two comma two, two comma three और थ्री कॉमा वन और टू कॉमा वन दिया हुआ है। तो बोला जा रहा है कि यह संक्रमक में है, या आप लोग सिद्ध करने के लिए बोला जा रहा है। तो हम लोग चेक करना स्टार्ट करते हैं। तो हम इसको चेक नहीं करेंगे और इसको चेक नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि मैं आप लोग को बता दिए कि जो ए और ए के फॉर्म में होता है वह हमेशा संक्रमक के रूप में होता है। तो देखिए आगे नेक्स्ट जो क्रमित युग्म है उसको चेक करते हैं। टू कॉमा थ्री को हम लोग चेक करते हैं। तो टू कॉमा थ्री, तो हम लोग ढूंढेंगे कि ऐसा कोई क्रमित युग्म है जो थ्री से स्टार्ट हो रहा है। तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे थ्री कॉमा वन है जो आप लोगों को थ्री से स्टार्ट हो रहा है, यानी टू कॉमा थ्री इस संबंध में है। और आप लोगों को क्या है, और आप लोगों को थ्री कॉमा वन भी इस संबंध में है। तब आप लोगों को संक्रमक होने के लिए टू कॉमा वन यानी ए कॉमा सी होना चाहिए, यानी तो आप लोगों को संक्रमक होने के लिए क्या चाहिए, टू कॉमा वन इस संबंध में होना चाहिए, तब ये संक्रमक में कहलाएगा, अन्यथा यहाँ से हम लोग छोड़ देंगे कि हाँ ये संक्रमक संबंध में है ही नहीं। तो देखते हैं कि इस संबंध में आप लोगों को टू कॉमा वन है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे टू कॉमा वन है, यानी यहाँ तक तो सब सही है। जो आगे क्रमित युग्म है उसको हम लोग चेक करना शुरू करते हैं। तो आगे आप लोगों को क्रमित युग्म है वह थ्री कॉमा वन बिलोंग्स कर रहा है आर से, थ्री कॉमा वन है वह आप लोगों को है। तो इसको चेक करते हैं कि कोई आप लोगों को ऐसा कोई क्रमित युग्म है जो वन से स्टार्ट हो रहा है, तो ये वन से सिर्फ ये स्टार्ट हो रहा है और कोई क्रमित युग्म है जो वन से स्टार्ट नहीं हो रहा है। और ऐसा मैं आप लोग को बता दूं कि जो सिर्फ ए और बी के फॉर्म में रहे और बी और सी नहीं रहेगा उस संबंध में, तो ए और जो बी के फॉर्म में है वह हमेशा संक्रमक में रूप में रहता है। यानी ये आप लोगों को इसको हम लोग चेक नहीं करेंगे क्योंकि सिर्फ ये आप लोगों को ए और बी के फॉर्म में है और बी कॉमा सी है ही नहीं, तो हम लोग चेक कैसे करेंगे। और बोला जा रहा था आप लोगों को संबंध का जो आप लोगों को डिफिनेशन था उसमें बोला जा रहा था कि ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी है, तब आप लोगों को चेक करना है कि ए कॉमा सी उस संबंध में है कि नहीं। यहाँ तो सिर्फ ए कॉमा बी है, उसके आगे तो कुछ है ही नहीं, तो क्या चेक करेंगे? हम लोग चेक नहीं करेंगे। वैसे ही हम लोग यहाँ देख चुके हैं कि थ्री कॉमा वन तो कोई ऐसा क्रमित युग्म नहीं है जो थ्री से स्टार्ट वन से स्टार्ट हो रहा है, सिर्फ वह हो रहा है तो वन कॉमा वन हो रहा है, तो हम लोग इसको चेक नहीं करेंगे क्योंकि अगर हम चेक भी करेंगे तो वह संक्रमक में आएगा ही। नेक्स्ट क्रमित युग्म है वह आप लोगों को टू कॉमा वन है, तो टू कॉमा वन को हम लोग करेंगे तो हम लोग ढूंढेंगे कि ऐसा कोई क्रमित युग्म है जो वन से स्टार्ट हो रहा है। तो आप लोग देखिएगा कि यहाँ से कोई क्रमित युग्म नहीं है जो वन से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए ये आप लोगों को इसको भी नहीं चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोगों को सिर्फ एक ही क्रमित युग्म है जो वन से स्टार्ट हो रहा है और वह आप लोगों को वन कॉमा वन है, और अगर इसको हम चेक भी करें तो वह आप लोगों को संक्रमक संबंध में आएगा ही। अतः यह क्या हुआ, ये आप लोगों को कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया कि नहीं। यहाँ पे आप लोगों को टू कॉमा थ्री इस संबंध में है और थ्री कॉमा वन भी इस संबंध में है, तब आप लोगों को संक्रमक होने के लिए टू कॉमा वन चाहिए था और टू कॉमा वन इस संबंध में है भी और ऐसा कोई क्रमिक युग्म नहीं है जो आप लोगों को श्रमिक संक्रमित संबंध होने के लिए रुकावट पैदा कर रहा है। इसलिए ये क्या हुआ, संक्रामक संबंध में हुआ कि नहीं, क्या हो गया? अतः यह संक्रामक संबंध में है, है ना। आप लोग बताइए कमेंट करके कि ये संक्रामक संबंध में है कि नहीं। तो ये बिल्कुल संक्रामक संबंध में है। तो इसका मैं आप लोगों को सॉल्यूशन दिखा रहा हूं। देखिए आप लोगों को यहाँ पे देखिए टू कॉमा थ्री इस संबंध में था और थ्री कॉमा वन इस संबंध में था। तब आप लोगों को संक्रामक होने के लिए टू कॉमा वन चाहिए था और टू कॉमा वन भी इस संबंध में था, तब यह संक्रामक संबंध हो गया। चलते हैं आगे, एक प्रकार का और आप लोगों को पढ़ाना बच गया student. कौन संबंध? एक प्रकार का और संबंध है, वह आप लोगों को समतुल्य जिसको बोलते हैं वह पढ़ाने को बच गया, लेकिन वह कुछ नहीं होता है। वह होता है ना student कि अगर कोई संक्रमित हो, सममित हो और आप लोगों को एक प्रकार का जो पढ़ाया था ना आप लोगों को, अगर student आप लोगों के लिए एक प्रकार का और संबंध बच गया है जो कि कुछ नहीं होता है। मैं जो क्वेश्चन करवाऊंगा ना तो उस पर सिर्फ आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि उसको क्या बोलते हैं। मैं आगे उसका नाम बताऊंगा, ऐसे मैं नाम बता तो उसका नाम समतुल्य संबंध है। आप लोग पढ़ के आइएगा कि समतुल्य संबंध हम लोग किसको बोलते हैं। तो आप लोगों को क्या है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। आगे जो मैं लाऊंगा वह आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस का रहेगा लेक्चर। तो आप लोगों को समझ में आया कि नहीं ये कमेंट करके बताइए। और अभी तक अगर वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए। और अभी तक अपने Aiming High App और Aiming High Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए हैं नोट्स के लिए, तो वहां पे आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर एक बार जरूर देखें, क्योंकि वहां पे आप लोगों को नोट्स अपलोड कर दिया गया है। हिंदी माध्यम का टोटल जितना नोट्स है आप लोगों को वह अपलोड कर दिया गया है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।